हेलो फ्रेंड्स दिस इस और वेयर एंड वेलकम टू अलाइन मेंटर आप सभी का मेरे चैनल अलाइन मेंटर पर स्वागत है और आज हम लोग पढ़ेंगे एस्टु एस और उसके करेक्टरिस्टिक्स के बारे में यानि कि हाइड्रोजन सलफाइट गैस के बारे में और इसकी भी सुस्ता है फर्स्ट वानी एस्टु एस इस प्रोडेश्ट और जेनरेटेड बाई डिकॉंपोजिशन अफ और्कैनिक मेटेरियल्स यानि कि एस्टु एस कार्बनिक पदार्तों के डिकॉंपोजिशन द्वारा निर्मित या उत्पन होता है इट इस हाइली टॉक्सिक अनिकि बहुत ही जहरिला होता है इने स्मेलिक रोटेन एक अट लो चाहित त्रयशन यानि लो in water and other liquid यह पानी और अन्य लिक्वीड में अत्यारिक शॉलिवल होता है एक्स्ट हम लोग परेंगे exposure limit of H2S यानि कि H2S के exposure limit क्या है तो first is TLV TWA of H2S is 10 ppm यानि कि H2S का threshold limit value यानि जो TWA वो 10 ppm होता है up to 10 ppm work can be done without respiratory protection system over the normal worksheet of 8 hours यानि 10 ppm तक स्वसन संरक्षन प्रणाली के बिना 8 घंटे के समान निकारी सिफ्ट तक काम किया जा सकता है STL of H2S is 15 ppm यानि कि H2S का short term exposure limit जो होता है वो 15 ppm होता है 10 to 100 ppm work can be done by SCABA और airline breathing apparatus यानि कि SCABA या airline breathing apparatus द्वारा 10 to 100 ppm तक काम किया जा सकता है वो भी 15 minute की छोटी ओदी के लिए IDLH of H2S is 100 ppm means above 100 ppm work will not be permitted it will be only allowed for rescue यानि कि 100 ppm के उपर काम की अनुमति नहीं होती है जिर्फ बचाओ कारियों के लिए अनुमति दी जाती है अके तो नेक्स हम लोग परहेंगे अब what are the prominent of H2S 1000 यानि कि H2S 1000 में में कौन कौन से हैं तो सबसे फर्स्ट आइस एंड रेस्पारेटरी इरिटेशन आखो और सांस की जलन उसके बाद आता है देजिनेस, हैडेक, नॉसिया और अब्डॉमिनल पेन यानि की चक्कर आना सीरदर और पिट में दर्द होता है नेक्स्ट लॉस ओफ कॉंसियसनेस, ब्रेन डायमेज पॉसिबल, देथ है और फैटल यानि चेतना की हानी, मस्तिक छती, बीर्टू या फिर कोई घातक, नेक्स्ट हम लुक परेंगे प्रिकॉस्ट नेरी मीशन टू बिर टेकन वाइल एप्रोचिंग एस्टु एस प्रोन एरिया, यानि की संपर्व करते समय कौन-कौन सी सवधानी बरत निया, फिर्स्ट सफि इक्वट वीट पर्सनल देटकर और अलार्मिंघ डिऍम की इनकेस ऑस टाइन था Samo True ॉट्रों देशस अलांने यानि अगर फिर्सी आलार्म बजता है तो सभी कर्मियों को छेतरों को खालाँ चाहेए और असेंब्ली पैंसरों करणा चाहिए नेक्स्ट Очानल the wind direction and evacuate in the crosswind direction in case of H2S leak अगर H2S का रिशा होता है तो उस condition में हमें हवा के बिप्रित दिशा में जगा को खाली करना चाहिए नेक्स नेवर गो टू अलो लाइंग एरिया डियूरिंग H2S लेख याने कि H2S अगर लिकेज है तो उस टाइम में हमें कभी भी निचले इलाकों में नहीं जाना चाहिए तो यह था हमारा आज का वीजियो ठैंक्स पर वाचिंग और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए और वीडियो को अपने दोस्तों तक सेयर जरूर किजिए जय हिंद